Good morning friends, welcome back to my new vlog. और बताइए कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बहुत ही अच्छे से होंगे और हम सब भी ठीक हैं। तो फ्रेंड्स, व्लॉग है वेडनेसडे का और ये व्लॉग कल आपके पास जाने वाला था, बट नेटवर्क प्रॉब्लम की वजह से कल आपके पास नहीं आ पाया। एडिटिंग वगैरह सब कुछ हो रखा था, बस अपलोडिंग पे मैंने वीडियो लगाई हुई थी, पूरे दिन में अपलोडिंग ही नहीं हो पाई। बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रही है नेटवर्क की, पता नहीं क्यों, तो इस वजह से ये व्लॉग आज आपके पास आ रहा है। तो यहाँ पर टाइम हो रहा है लगभग सुबह के पौने छः या छः बज रहे होंगे। तो मैं पाँच बजे जाग गई थी और उसके बाद जो है फ्रेश वगैरह होकर मैंने रख दी है सब्ज़ी बनने के लिए। मैं बना रही हूँ भिंडी की सब्ज़ी, आटा मैंने लगा कर रख दिया है। तभी मुझे याद आया कि मैंने बाबू की जो यूनिफॉर्म है वो तो आयरन ही नहीं की और इसी वजह से सुबह अपना टाइम बचाने के लिए मैंने सब्ज़ी जो थी वो नाइट में कट करके रख दी थी, बट यूनिफॉर्म का मुझे नाइट में याद ही नहीं रहा। तो बस वही मैं यहाँ पर आयरन कर रही थी और वो भी मैंने यहाँ पर गलत यूनिफॉर्म आयरन कर दी थी। वेडनेसडे को जो है हाउस यूनिफॉर्म होती है, बट मेरे दिमाग से निकल गया, तो मैंने ये वाली जो यूनिफॉर्म है वो आयरन कर दी थी। फिर बाबू ने मुझे बताया, जब उसने देखा तो मुझे फिर दोबारा से उसकी जो हाउस यूनिफॉर्म है वो आयरन करनी पड़ी। उसके बाद फिर मैं आ गई यहाँ किचन में। तो यहाँ पर जब तक हमारी जो भिंडी की सब्ज़ी थी वो बनकर तैयार हो गई है और आज मैंने बस सिंपल सी जो सब्ज़ी है वो बनाई है। कई बार से मैं भिंडी दो प्याजा बना रही थी, तो आज मैंने सिंपल सी जो सब्ज़ी बनती है वही बनाई है। इसी के साथ जो सब्ज़ी थी हमारी बनकर तैयार हो गई थी, तो कढ़ाई उठाकर मैंने रख दी है दूसरी साइड। आटा पहले ही लगा कर रख दिया था तो वो भी अच्छे से सॉफ्ट हो गया था। तो फटाफट से अब यहाँ पर मैं बाबू के लिए तीन पराठे सेक दूँगी। तो दो पराठे उसके लिए रख दूँगी और एक उसके खाने के लिए सेक दूँगी, बट उसने खाया नहीं था तो फिर ढाई पराठा मैंने उसके टिफ़िन में रख दिया था। तो बस यहाँ पर घी के साथ बढ़िया से जो पराठे हैं वो मैं सेक दूँगी और जब तक बाबू जो है नहाकर अपना यूनिफॉर्म वगैरह पहन रही है, नहाकर वो आ चुकी है, रेडी हो रही है। तो बस यहाँ पर पराठे वगैरह सब मैंने बना दिए थे, तब तक बाबू रेडी हो गई थी यूनिफॉर्म वगैरह पहनकर। तो मैंने उसके लिए जो दूध है वो हल्का सा गुनगुना कर दिया था, चीनी डालकर दूध दियाऊँगी उसको पीने के लिए। जब तक वो दूध पी रही है तब तक यहाँ पर मैं उसका जो टिफ़िन है वो लगा दूँगी। तो जैसे कि आपको पता है ढाई पराठे रख दिए हैं, साथ में भिंडी की जो सब्ज़ी है वो रख दी है, उसकी जो वाटर बोतल है वो फिल करके रख दी है। और यहाँ पर देखिए बाबू ने जो है ये वाली यूनिफॉर्म पहनी है, तो यही वेडनेसडे की आ, होती है यूनिफॉर्म, बट मुझे याद ही नहीं था कि वेडनेसडे है, मैं ट्यूसडे समझ रही थी, तो मैंने वो वाली यूनिफॉर्म आयरन कर दी थी। तो बाबू के रेडी होने के बाद मैंने उसकी जो चोटी है वो बना दी और बस हस्बैंड चले गए हैं बाबू को छोड़ने के लिए, क्योंकि अब वैन वाले भैया रोड तक ही आते हैं, अंदर आने में थोड़ा जो है टाइम वेस्ट होता है, तो वो वहीं बुला लेते हैं। मौसम कुछ ऐसा है, सुबह से ही मौसम ख़राब सा हो रखा था, बहुत ज़्यादा बादल बादल से हो रहे थे।
तो बस हस्बैंड जो है बाबू को छोड़कर आए, इतने में मैंने जो चाय थी वो बना ली थी। तो चाय मैंने हस्बैंड को दे दी थी, बट मैं अपनी खाली पेट की जो मेडिसिन है वो लेना भूल गई थी। तो हस्बैंड को चाय देने के बाद मैंने अपनी खाली पेट की मेडिसिन ली, उसके बाद थोड़ी देर मैंने वेट किया, फिर मैंने भी अपने लिए चाय गर्म की और बस एक पराठे के साथ मैंने कर लिया अपना ब्रेकफास्ट। उसके बाद मैंने अपनी ब्रेकफास्ट के बाद की मेडिसिन ली और मैं आ गई किचन में। और जो रोटियां थी वो मैंने पहले ही बना कर रख दी थी। तो बस रोटी सब्जी जो लंच है वो रेडी हो गया है। तो बस यहाँ पर मैंने फटाफट से जो किचन थी लगे हाथ वो भी समेट दी और बर्तन सारे सिंक में डाल दिए धुलने के लिए। और यहाँ पर देखिए अभी का जो है टाइम हो गया था स्कूल का, तो उसको जगाया, उसको फ्रेश वगैरह कराया और बस नहलाकर मैं ले आई हूँ। उसको कर दूँगी तैयार उसके स्कूल के लिए, वो स्कूल चला जाएगा। उसके बाद ही फिर मेरा जो क्लीनिंग का काम है वो होता है। तो अभी का जो टाइम है ना थोड़ा लेट रहता है, तो बीच में मुझे फिर अपने काम जो है बंद करने पड़ते हैं घर के, उसको देखना होता है। इस वजह से थोड़ा सा जो काम है वो लेट हो जाते हैं, वरना और काम जो है मेरे जल्दी निपट जाएं। फिर भी हस्बैंड जाते हैं तब तक मैं अपने सारे काम निपटा लेती हूँ। और ये देखिए यहाँ पर अभी जो है पैर छूना सीख गया है ना, तो बहुत अच्छा लगता है सच में जब वो जाता है ना तो पैर छूकर बहुत अच्छा लगता। काफ़ी दिनों से हम सिखा रहे थे, पहले तो नहीं आ, सुनता था, बट अब धीरे धीरे सीख गया है तो बहुत अच्छा लगता है। तो बस यही मैं कह रही थी कि अगर अभी का जो टाइम है वो भी अगर जल्दी का होता ना तो काम जो है अगर जल्दी टाइम से लग जाओ तो जल्दी ही निपट जाते हैं। बस अभी को थोड़ा सा बीच में देखना होता है, इस वजह से थोड़ा लेट हो जाते हैं। तो हस्बैंड अभी को छोड़ने चले गए थे, इतने में दूध वाले भैया आ गए थे, तो बस मैं दूध लेकर दूध रख दिया है गर्म होने के लिए। फिर मैं आ गई रूम में। तो वैसे तो बेडशीट वगैरह हस्बैंड ने ही थोड़ी ठीक कर दी थी, बट फिर भी मैंने बेड की डस्टिंग वगैरह की, ऊपर फ़ोटो फ्रेम वगैरह है उन पर थोड़ा सा धूल वगैरह जो थी उसकी डस्टिंग की। तो बेडशीट भी मैंने जो है लगे हाथ तो वो भी थोड़ी सी सेट कर दी और पिलो कवर वगैरह लगाकर बेड एकदम से हो गया है रेडी। और हस्बैंड अभी को छोड़ने जाते हैं तो थोड़ी देर वहीं बैठ जाते हैं टीन सेट वगैरह में, इतने में मेरा जो झाड़ू वगैरह है वो लग जाती है। फिर नंबर आ गया बर्तन धुलने का और बस यहाँ पर सारे जो बर्तन थे वो पहले ही सिंक में मैंने इकट्ठे करके रखे हुए थे, तो फटाफट से सारे जो बर्तन हैं वो धुल कर रख दूँगी। और उसके बाद फिर जो है नंबर आ गया है अब पोंछा लगाने का। तो मैं ले आई थी मॉप और फर्श ना मेरा इतना ज़्यादा चिप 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 हो रहा था, पता नहीं क्यों। तो मैंने ना काफ़ी अच्छा खासा उसमें जो है लाइजोल डाला था और साथ में मैंने जो विम जेल होता है ना थोड़ा वो भी डाल लिया था कि जो फ़र्श की जो चिप चिप है वो थोड़ी सी ख़त्म हो जाए। जैसे कि बताया ही है बरसात के मौसम में थोड़ा सा यहाँ पे दिक्कत हो जाती है फ़र्श पे, बहुत ज़्यादा एकदम चिप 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 होने लगती है। तो मैंने विम जेल विम जेल और लाइजोल दोनों डालकर आज पोंछा लगाया था, तो काफ़ी अच्छे से जो सफ़ाई थी, फ़र्श की हो गई थी और जो चिपचिप थी ना वो भी ख़त्म हो गई थी। तो मैं बीच बीच में ऐसे करती रहती हूँ, कभी सर्फ डाल लेती हूँ लाइजॉल के साथ में, कभी विम जेल डाल लेती हूँ जब मुझे लगता है कि फ़र्श ज़्यादा ही कुछ चिपचिप आ रहा है। और बस उसके बाद हाथ वगैरह धुलकर मैं आ गई यहाँ पर रायता बनाने के लिए। सब्ज़ी तो रेडी हो ही गई थी, हस्बैंड बोले रायता बना लो, दही रखा हुआ था तो मैंने बूंदी का जो रायता है वो बना कर रख दिया। हस्बैंड अपना रेडी वगैरह होकर खाना खाकर चले गए ऑफिस। उसके बाद मैं आ गई यहाँ आँगन में मशीन लगाने के लिए, सोचा मशीन लगा दूँ फिर मैं चली जाऊँगी नहाने के लिए। तो जैसे ही मैं मशीन लगाने के लिए आई ना कि एकदम से लाइट चली गई, अभी आपने नोटिस किया होगा। तो लाइट चली गई, मैंने कहा चलिए कपड़े डाल देती हूँ, फिर जो है बाद में जब लाइट आ जाएगी तब मैं धुल दूँगी। तो जो भी सारे कपड़े थे दो राउंड के थे, तो वैसे तो तीन राउंड के थे, बेडशीट भी मुझे धुलना था बट बेडशीट फिर मैंने नहीं धुला क्योंकि मौसम हो रहा था बेकार, हल्की हल्की रिमझिम रिमझिम बारिश हो गई थी। कपड़े ऑलरेडी आँगन के लिए काफ़ी थे तो फिर बेडशीट डालने के लिए जगह नहीं थी, तो फिर मैंने सिर्फ दो राउंड ही लगा दिए और दो राउंड में ही जो आँगन था वो हो गया था पूरा फुल। तो कपड़े मशीन में डालने के बाद मैं चली गई थी नहाने के लिए और नहा के आकर मैं रेडी वगैरह हुई, इतने में लाइट आ गई थी तो मैंने जो मशीन थी वो ऑन कर दी। तो कपड़े हैं वो धुल गए हैं फर्स्ट राउंड के। तो बस यहाँ पर सारे जो कपड़े हैं वो मैं फैला दूँगी। तो कपड़े वैसे भी ज़्यादा हो जाते हैं तो मुझे हैंगर पे ही डालने होते हैं। तो जो हैंगर वाले थे वो मैंने हैंगर पे फैला दिए, बाकी के मैंने जो छोटे-छोटे कपड़े थे वो ऐसे ही डाल दिए और दूसरी राउंड के जो कपड़े थे वो भी मैंने डाल दिए हैं, तो वो भी मुझे हैंगर पे ही डालने पड़ेंगे क्योंकि ऑलरेडी जो आंगन है पूरा फुल हो गया है और फिर बेडशीट मैंने नहीं धुली। तो उसके बाद सारे मेरे काम हो गए थे और अब सीधा मैं मिल रही हूँ आपसे इवनिंग टाइम में, साढ़े चार के करीब आसपास टाइम हो रहा है। दोनों बच्चों ने फरमाइश कर दी थी पॉपकॉर्न की, तो यहाँ पर मैंने उनके लिए बनाए बटर पॉपकॉर्न। बटर रखा हुआ था तो बटर में ही बना दिए थे मैंने और काफ़ी बढ़िया बने थे। बटर नहीं होता है तो मैं घी में ही बना देती हूँ, जैसा कि आप सभी के साथ शेयर करती ही रहती हूँ। बटर रखा हुआ था तो मैंने फिर बटर में बना दिए। बच्चों को मैंने दे दिए थे पॉपकॉर्न। बाहर हल्की हल्की बारिश हो रही थी तो मैं वही देखने के लिए चली गई थी और बस आकर मैं भी बैठ गई हूँ बच्चों के साथ, करेंगे पॉपकॉर्न एंजॉय। उसके बाद बाबू के ट्यूशन का टाइम हो जाएगा तो वो जाएगी ट्यूशन। तो चलिए इसी के साथ करते हैं व्लॉग को एंड, मिलेंगे नेक्स्ट व्लॉग में।